अगर आप पुराने गानों के शौकीन हैं तो आपने ये पंक्तियां तो जरूर सुनी होंगी मिल के भी हम मिलना सके, क्या मिला फिर प्यार में दरसल यहां हम ऐसे दो समुद्र की बात कर रहे हैं जो मिल कर भी कभी नहीं मिलते कोई कहता है कि इसका जिक्र शिव पुरान में है तो कोई कहता है कि इसका जिक्र कुरान में है लेकिन कोई भी इन दोनों का रहसे नहीं जानता हलो फ्रेंस मैं हूँ श्वेता सिंग युनिवर्सल फैक्ट्स की दुनिया में आपका स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं दुनिया के सबसे बड़े रहसियों में शुमार है अलासका की खाड़ी इस खाड़ी में ऐसी जगे है जहां दो समुदर का पानी जब टकराता है तो दुनिया के होश उड़ जाते हैं जहां एक तरफ गहरा नीला पानी है तो दूसरी तरफ मट मेला नीला पानी कहते हैं इस अध्भुत नजारे को देखने के लिए लोग दुनिया भर से जमा होते हैं इस नजारे को देख कर हर कोई सोच में पड़ जाता है कि दोनों समुद्र का पानी आखिर आपस में क्यों नहीं मिलता आखिर इसका रहस्य क्या है क्योंकि इस नजारे को देख कर तो यहीं लगता है कि पानी के बीचों बीच कोई लक्षमन रेखा खिची है जिसे दोनों कोई कोशिश तक नहीं करता दुनिया भर में कुछ लोग इसे चमतकार मानते हैं तो कुछ इसे धार्मिक मानिता से भी चोड़ते हैं मुसलिम मानिता की माने तो ये अल्ला का चमतकार है जिसका जिक्र पवित्र कुरान में है वहीं हिंदू मानिता के मताबिक इसका जिक्र शिव महापुरान में किया गया है यानि प्रकृती के इस अध्भुत नजारे को धर्म से भी जोड़ा गया है धर्ती के करीब 30 प्रतिशत हिस्से पर जमीन और 70 प्रतिशत हिस्से पर पानी है लेकिन कुदरत का करिश्मा तो देखिए कि धर्ती पर दो महासागर आपस में मिलते तो जरूर है लेकिन दोनों का पानी अलग-अलग साफ नजर आता है दरसल अलास्का की खाडी में हिंद महासागर और प्रशांत महासागर आकर मिलते हैं इन दोनों समुद्र की सबसे निराली बात तो ये है कि ये दोनों कभी एक दूसरे की सीमा में प्रवेश नहीं करते। जिसका अंदाजा आप उनके पानी के अलग-अलग रंग से लगा सकते हैं। अगर आप इस नजारे को करीब से देखना चाहते हैं तो इसके लिए शिप की मदद लेनी होगी। कहते हैं कि दूर आसमान से देखने पर तो ये नजारा बहुत शांदार लगता है। दरसल ये एक ग्लेशियर से आने वाला मट मेला हलका नीला पानी है तो दूसरा गहरा नीला पानी। इन दोनों के मिलन की दिवार भी साफ नजर आती है। असल में दोनों समुद्र का पानी एक दूसरे से अलग होने की खास वजह है। विज्यानिकों का कहना है कि ये पानी के घनत्व और उसके तापमान समेथ कई बड़े कारणों से जुड़ा है। तमाम रिसर्च के बाद विज्यानिक इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि इस जगे पर खारे और मीठे पानी का अलग-अलग घनत्व और उनमें मौजूद लवण और तापमान के अलग-अलग होने की वजह से दोनों समुद्र का पानी आपस में पूरी तरह से मिल नहीं पा प्रशांत महसागर का पानी लेशियर से आने के कारण हलका नीला और नमकीन होता है जबकि हिंद महसागर का पानी काफी खारा है इन दोनों महसागरों का पानी उपरी सतह पर अलग-अलग घनत्व होने की वजह से मिल नहीं पाता और ये पानी जब आबस में टकराता है तो कुछ जाग पैदा होता है ये जाग पानी की उपरी सतह पर एक सीमा रेखा की तरह नजर आता है सूरज की रोश्टी में खारे और मीठे पानी के अलग-अलग घनत्व के कारण दोनों पानी का रंग एक दूसरे से बिलकुल जुदा होता है कहा जाता है कि हलके घनत्व वाला पानी उपर तैरता है और खारा पानी नीचे चला जाता है यानी बटमेला पानी नीले पानी पर तैरता रहता है लेकिन इसका अंदाजा हर कोई नहीं लगा पाता खैट जो भी हो ये नजारा वाकई में चौकाने वाला है आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें साथ ही चानल को सब्सक्राइब भी करें जैहिन दोस्तों